Hello everyone, स्वागत है आप लोगों का मेरी YouTube channel LWD job में। इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं army वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है ऑनलाइन स्क्रीनिंग test के लिए नवंबर 2024 के लिए। army पब्लिक स्कूल में vacancy परमानेंट यानी रेगुलर बेस पर भी vacancy निकलती है और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भी vacancy निकलती है। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट जो टीचर होते हैं वह भी जो है कुछ टाइम के बाद बिल्कुल रेगुलर हो जाते हैं, परमानेंट हो जाते हैं। बहुत सारे army पब्लिक स्कूल हैं, आप सभी जानते हैं पूरे भारत में 138 या 139 स्कूल हैं जहां आप job कर सकते हैं अपने ही राज्य में, अपने ही जिले के अंदर। यहाँ पर आप लोगों का सिलेक्शन तभी हो सकता है जब आपने ऑनलाइन स्क्रीनिंग test क्लियर किया हो। जैसे केंद्रीय विद्यालय में जाने के लिए, नवोदय विद्यालय में जाने के लिए या सैनिक स्कूल के लिए CTET central teacher eligibility test आपका क्लियर होना चाहिए। इसी तरीके से army पब्लिक स्कूल में जब भी vacancy निकलती है, और vacancy निकलती ही रहती है, हाल ही में रेगुलर बेस पर बहुत सारी vacancy निकली थी हर राज्य से, और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर तो vacancy निकलती ही रहती है। आप अप्लाई करना चाहते हैं बट अप्लाई नहीं कर पाते हैं क्योंकि एक आपने जो OST online screening test clear नहीं किया होता है। तो बिल्कुल आप अपने राज्य में रेगुलर vacancy जब भी आती है फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, उसके लिए आप एक test जो है उसे क्लियर कर लें। तो उसी के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, जब भी आपका test होगा, ऑनलाइन स्क्रीनिंग test आपका होगा, उसी दिन आपका result भी आ जाता है। क्या रहेगा सिलेक्शन प्रोसेस, सारी चीज़ें डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे, अंत तक वीडियो के बने रहिए। अगर आपने ये वीडियो मिस कर दिया तो बहुत सारी vacancy जो army पब्लिक स्कूल में निकलती है वह भी मिस हो जाएगी, क्योंकि अगर आपके पास ये स्कोर कार्ड नहीं हुआ तो। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर पूरी गाइडलाइंस जारी कर दी गई है, ध्यान से देखिएगा, थोड़ा सा वीडियो बड़ा होगा लेकिन एक बार में आप देख लेंगे, उसके बाद आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं ऑनलाइन स्क्रीनिंग test नवंबर 2024 के लिए। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, तो यहाँ पर 23 नवंबर, 24 नवंबर और 25 नवंबर, नवंबर इन तीन दिन में जो है आपका एग्जाम होगा। एग्जाम आपका होगा, स्कोर कार्ड जारी कर दिया जाएगा कुछ ही दिनों बाद, लेकिन result आपको उसी दिन मिल जाएगा क्योंकि computer based online screening test होता है। जैसे ही आप एग्ज़ाम देकर एग्ज़ाम हॉल से निकलते हैं तो उससे पहले आप लोगों को result पता लग जाएगा। यहाँ पर रेगुलर कैंडिडेट जो हैं within two year of being appointed with a minimum overall raw score of 50% और फिक्स टर्म कैंडिडेट के लिए 40%। तो परमानेंट vacancy के लिए आप अप्लाई करते ही हैं। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy के लिए अप्लाई करते हैं तो एक दो साल में या तीन साल में आप जो है वहाँ पर भी रेगुलर हो जाते हैं।
सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया में दिखा देती हूँ। पीजीटी जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन बीएड होनी चाहिए, 50% आपके उसमें होने चाहिए। टीजीटी ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट 50% मार्क्स के साथ में और बीएड, ठीक है, बीएड में भी 50% मार्क्स। पीआरटी ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए पीआरटी के लिए, और इसमें डीएलएड, बीएलएड कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट के पास बीएड है वह भी पीआरटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन क्या है कि छः महीने वाला जो ब्रिज कोर्स है वो आपको क्वालिफाई करना होगा, ठीक है। तो अभी 50% मार्क्स तो आपके प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। ओएसटी स्कोर कार्ड का भी जो है ये रहता है कि ओएसटी स्कोर कार्ड जो है उसमें आपके 50% मार्क्स हैं, 50% मार्क्स से अधिक हैं या 50% ही हैं तो ही आप जो है पास माने जाते हैं, ठीक है, तभी आपका जो है स्कोर कार्ड वैलिड होगा। यानी आपको 50% मार्क्स तो लाने कंपलसरी होंगे ही। एज यहाँ पर क्या रखी जाती है, तो जो फ्रेशर हैं, कोई टीचिंग एक्सपीरियंस नहीं आज तक आपका, तो 40 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी कैटेगरी के। पाँच साल की अगर आपके पास अनुभव है तो 45 ईयर है, सात साल का अनुभव है तो 50 ईयर है एज, नौ साल का अनुभव है तो 57 ईयर है, ठीक है। तो फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई करें, 40 वर्ष तक के कैंडिडेट। अभी एक सौ उनतालीस army पब्लिक स्कूल हैं जहां vacancy रेगुलर निकलती रहती है। चैनल पर आप बने रहें। army स्कूल की जितनी भी vacancy अभी तक जारी की गई हैं सभी आप लोगों को मैंने बताई हैं। ऑनलाइन स्क्रीनिंग test बता दिया आपको, 23, 24, 25 नवंबर को आपका हो जाएगा। एग्जाम सेंटर क्या रहेंगे तो ये भी अभी देखेंगे। result आपका तुरंत आ ही जाता है और उसके बाद आपको एक स्कोर कार्ड मिल जाएगा। बस आप इंटरव्यू देने के लिए जो है, जैसे ही vacancy निकलती है इंटरव्यू देने के लिए आप स्कूल में चले जाएं, स्कोर कार्ड लेकर अपने सभी क्वालिफिकेशन, मार्कशीट, डिग्री जितनी भी हैं सभी के साथ में। यहाँ पर देखें रजिस्ट्रेशन 10 सितंबर से स्टार्ट है और 25 अक्टूबर तक आप कर सकते हैं। तो बिल्कुल फॉर्म भरें। जिन भी कैंडिडेट का CTET का उन्होंने अभी फॉर्म फिल किया था या result निकल चुका है या आगे वेट कर रहे हैं, जिनकी ग्रेजुएशन complete हो चुकी है, बीएड कर रहे हैं, सभी अप्लाई कर दें, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपका जब यहाँ पर सबसे पहले देखें कि 10 सितंबर 2024 से जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी ऑलरेडी स्टार्ट हैं, और 25 अक्टूबर last date रहेगी, ये ध्यान में रखना है। एडमिट कार्ड आपका 12 नवंबर को जारी हो जाएगा। एग्जाम date 23, 24, 25 को रहेगी और स्कोर कार्ड आपके हाथ में 10 दिसंबर 2024 को आ जाएगा। ठीक है, उससे पहले आप लोगों को पता लग जाएगा कि आपने क्वालिफाई कर लिया है या नहीं किया है। ठीक है, इसमें सारी चीज़ें पहले से ही क्लियर होती हैं। List of army public school, तो आप देख सकते हैं army पब्लिक स्कूल आपके राज्य में कितने हैं, ये पूरी लिस्ट है। vacancy तो निकलती ही रहती है। 139 है स्कूल। नेक्स्ट देखें list of subject for the online screening test at PGT level. तो पीजीटी लेवल पर कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं आप देखें, accountancy, biology, biotechnology, business studies, chemistry, computer science, economics, English score, fine art, geography, Hindi, history, home science, IP, mathematics, physical education, physics, political science, psychology. Trained graduate teachers में सब्जेक्ट है computer science, English, Hindi, mathematics, physical education, Sanskrit, science and SST. PRT के लिए फिजिकल एजुकेशन है और पीआरटी विदाउट फिजिकल एजुकेशन भी है। अब जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए 50%, 55%, ठीक है। सब्जेक्ट आपको बता ही दिए हैं। पीजीटी बायोलॉजी में botany, zoology, life science, bio science, genetic microbiology, biotech, तो इनमें आपने बॉटनी और जूलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा होना चाहिए। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए काफ़ी ऑप्शन रहते हैं, बीई, बीटेक वाले, बीएससी वाले कंप्यूटर साइंस से, या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिप्लोमा वाले सभी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, बीएड इसमें मांगा ही जाता है। पीजी, पीजीटी फिजिकल एजुकेशन के लिए तो आप सभी जानते हैं बीपीएड वाले अप्लाई करेंगे। अब यहाँ पर टीजीटी के लिए जो है आप सुन लें, थोड़ा सा वीडियो बड़ा है लेकिन कोई बात नहीं, सारी चीज़ें क्लियर हों, क्योंकि आपको अगर इसकी जानकारी नहीं हुई और आप फॉर्म मिस कर दिया आपने फिल करना, बहुत सारी vacancy से आप चूक जाएंगे। फिर टीजीटी में जो है एसएसटी वाले आप देख लें, history, geography, economics and political science, जिसमें से एक हिस्ट्री या geography आपने स्नातक में पढ़ी हो।
तो टीजीटी कंप्यूटर साइंस वालों के लिए भी जो है बीएड जो है कंपलसरी है टीजीटी की पोस्ट के लिए। अब एक चीज़ आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि जिन कैंडिडेट ने CTET क्लियर नहीं किया है या आपके राज्य का टेट क्लियर नहीं है तो वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि जब भी vacancy निकलती है army स्कूल में तो ऑनलाइन स्क्रीनिंग test आपका क्लियर होना चाहिए, स्कोर कार्ड आपके हाथ में होना चाहिए। अगर आपका CTET क्लियर नहीं है या फिर आप CTET का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपको टाइम दिया जाता है वन ईयर का कि आप जो है CTET का एग्ज़ाम क्लियर कर लें, उसके बाद जो है परमानेंट vacancy के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा जो है काफ़ी बड़ा ये पीडीएफ फाइल है, आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा और ये पूरा नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप डिटेल जान सकते हैं, ठीक है। बाकी मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, बिना CTET टेट के भी जो है आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.